Bache hue chawal के हमने ये बनाए हैं। तो क्या कि ये kurkure तो kurkure ही है, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो ये kurkure कैसे बनाए हैं तो चलते हैं वीडियो की तरफ। तो सबसे पहले मैं इसको एक पन्नी से बनाती हूँ, पन्नी की मदद से। तो देख सकते हैं इस तरीके से तेल वाले ऑयल वाली पन्नी में रख देते हैं। तो इसको इस कदर से बनाते हैं तो देख सकते हैं। तो मेरे इतने चावल बचे हुए थे तो मैं इसको मिक्सी जार में पीस लेती हूँ और पीस के इसमें थोड़ा सा लड्डू वाला कलर मिला देती हूँ और नमक मिला देती हूँ और बस इस नमक से डाल के बस पन्नी में रखा और पन्नी में रख के और बस फटाफट ये देखिए मिक्सी जार में भी पीस लिए थे। पीस के ये इस तरीके से बन जाते हैं। इसमें नमक ऐड कर देते हैं और नमक ऐड करके बस इसको तेल वाली एक पन्नी लेते हैं तो उसी में धीरे से इसको तेल वाली पन्नी में और इसको चावल को खूंद भी लेते हैं, थोड़ी पानी डाल के ऐसे ऐसे थोड़ा सा कर लेते हैं। इस तरीके से चमचा से ज़्यादा तक चला देते हैं। तो इस तरीके से मैं भर लेती हूँ और भर के इस तेल वाली पन्नी में और इस तरीके से मैं भर के और थोड़ी सी कट कर लेते हैं पन्नी को नीचे से कट कैंची से और कट करके मैं इसको बस पहले ही कट कर दिया था और बस इस तरीके से मैं गोल बस बड़े छोटे जिस तरीके से इसका छेद रखना चाहते हैं वैसे ही रख सकते हैं। तो बस मैं ये लंबे लंबे बस डंडे जैसे बना देते हैं। तो बस ये बच्चों को खाने में बहुत ही आसानी रहती है, बहुत ही अच्छे लगते हैं। बच्चे इसको बहुत चाय से चाय के साथ में खाते हैं। तो सुबह का नाश्ता हो जाए, वो नाश्ता भी हो जाता है और बहुत ही टेस्टी ये रख के साल भर स्टोर भी कर सकते हैं ये धूप में सुखा करके और ये साल भर स्टोर कर सकते हैं। जब चाहो तो थोड़े भिगा लो और खा लो, बस थोड़ी बस चिकनाई में डाल दो तो ये बहुत एक थोड़े से डालो, बहुत सारे हो जाते हैं भून के और बहुत ही टेस्टी रहते हैं, बहुत ही बढ़िया रहते हैं। प्लीज़ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और इस तरीके से बनाते थे। और कुछ भी नहीं पड़ता है, थोड़ा सा इसमें नमक पड़ता है और बस इसमें खाना सोडा डाल दीजिए। इस वजह से खाने सोडे से बहुत एकदम इनो पाउडर डाल दीजिए, इससे एकदम से ये बहुत तेज़ी से फूलते हैं और बहुत ही बेहतरीन बनते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अगले वीडियो में। तो बताना मेरी ये kurkure कैसे बने हैं। तो तो सीधे सीधे नहीं हो पाते हैं, हाथ भी कप जाता है। तो ये इस तरीके से धीरे धीरे सीधे सीधे बनाते हैं तो बहुत लंबे लंबे बन जाते हैं। चाहे जितने भी लंबे बना सकते हैं आप सब लोग भी, और छोटे भी नहीं बनते हैं, बहुत लंबे लंबे भी बन जाते हैं। चाहे जितने ही साइज़ के बनाए हो और बन जाएंगे। और इनको सुखा करके स्टोर करके भी रख सकते हैं और एक साल दो साल तक रह सकते हैं। तो ये ख़राब भी नहीं होते हैं और बहुत ही अच्छे बन जाते हैं। तो देख सकते हैं मैं सारे इसको बनाती चली जा रही हूँ। बड़ी सी पन्नी भी डाल दिया है और उसमें भी बनाते चले जाते हैं और ये शाम तक सब सूख जाएंगे। तो इस तरीके से चाहे जितने भी लंबे बना दीजिए और अच्छे रहते हैं। तो बज गए हैं तीन, तो सवेरे को ये बना दिए थे, तो आज के आज शुरुआत कर दिया है। और अच्छे दिन शुरुआत कर दीजिए तो बस बराबर बनाते रहिएगा। अब होली भी, होली की टेस्टी kurkure खाने में ही बहुत ही टेस्टी रहते हैं। तो बनाते हैं, इनको सारे बना के डाल देते हैं धूप में और बहुत जल्दी ही सूख जाते हैं। तो thanks for watching. Next video में। अब मेरी सारा ख़त्म हो चुका है, पूरा बन चुका है। अब ये देखिए, इसमें तो चाहे जिस तरीके से डिज़ाइन भी बना सकते हैं और जितना मोटा पतला भी बना सकते हैं। इसमें मस, ना मशीन की ज़रूरत होती है, ना कुछ ना कुछ, और ये ऐसे हाथ ही से बना सकते हैं। तो सबके पास नई मशीन होती है, इस वजह से हाथ से भी बना सकते हैं। तो तो बताइए, देखिए मेरी मशीन से भी ज़्यादा बेहतरीन बनते हैं।